जो सेकंड चैप्टर है वो देख लेते हैं, उसके भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। हाँ जी, तो सेकंड चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फर्स्ट क्या है? ये जो सेकंड क्वेश्चन था ये कौन सा चैप्टर था? एथिक्स वाला, कि कौन कौन सी हमारी एथिक्स होती है जिनको हमें फॉलो करना है, किस लिए? अपने जो बिहेवियर है उसमें एक मेच्योर डेवलपमेंट लाने के लिए, एक मेच्योरिटी दिखाने के लिए, एक लुभावनापन दिखाने के लिए, किस लिए, किसमें? अपनी पर्सनैलिटी में। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है? What do you understand by ethics and explain the some specific ethics. कि एथिक्स का मतलब क्या है, एथिक्स होते क्या है, क्या है ये चीज, क्या मतलब है इस वर्ड का। एंड नेक्स्ट क्या है? स्पेशल एथिक्स, कि अगर हम बात कर रहे हैं कि एथिक्स ये होते हैं, एथिक्स ये हैं वो हैं, लेकिन स्पेसिफिक एथिक्स हैं क्या, हमें बताओ तो, हमें वो पॉइंट्स तो दो कि कौन कौन सी चीज़ें हैं जिससे हम एक एथिकल पर्सन बन सकते हैं। सबसे पहले क्या है? एथिक्स। एथिक्स वर्ड, उसका मतलब क्या है? Deal with the moral issues. ये किससे डील करता है? मॉरल इश्यूज से, ठीक है। कौन कौन से मॉरल इश्यूज है उसके बारे में हमें एथिक्स से समझ आता है। And right and wrong behaviour, कि कौन सा सही हमारा व्यवहार है, कौन सा गलत व्यवहार है। तो किससे संबंधित है ये? व्यवहार से, कि हम कौन सा व्यवहार कर रहे हैं वो हमारे एथिक्स से रिलेटेड है, ठीक है। तो ये हमारी एक डेफिनेशन आ जाती है छोटी सी कि कोई भी काम को किस तरह से किया जाए जो राइट और रॉन्ग वे देता है हमारे व्यवहार को, हमारे बिहेवियर को, जो हमें चेंज करना है, ऐसे एथिक्स जो हमारे बिहेवियर में एक पॉजिटिव चेंज लाए, जो हमारी पर्सनैलिटी को निखारे। तो ये क्या है चीज़ें? एथिक्स। और एथिक्स के मेन पॉइंट्स क्या, क्या क्या चीज़ें होती हैं एथिक्स वाली? ऑनेस्टी, मतलब वफादारी, कि किसी भी काम को अच्छी तरीके से करना है, पूरे निष्ठा के साथ करना है, विश्वास के साथ करना है, तो ये चीज़ें क्या है? ऑनेस्टी। सेकंड है टाइम। अब जो टाइम मैनेजमेंट, मतलब टाइम को, टाइम जो देखो, जैसे आप सभी जानते हैं टाइम बहुत प्रेशियस है, कि जो एक बार टाइम चला गया वो नहीं आता। तो क्या है, हमें टाइम को सही तरीके से यूज़ करना है, तभी हम एथिकल पर्सन बन पाएंगे एक, कि हमें सारी चीज़ें पंक्चुअलिटी के साथ टाइम टू टाइम करनी है। नेक्स्ट है हमारा ट्रूथफुलनेस, कि हर बात में सच्चाई रखनी है, सच बोलना है, ठीक है। सच तो देखिए एक ना गुण होता है लोगों के अंदर, कि हमेशा कहते हैं, पेरेंट्स भी हमें सिखाते हैं कि एक, एक झूठ बोलोगे तो सौ झूठ बोलने पड़ते हैं उसके पीछे। तो बस यही है कि एथिक अगर हमें चाहिए तो सबसे पहले हमें अपने बिहेवियर में ट्रुथ, ट्रूथनेस लानी होगी, ताकि हम सच, सच्चे सबको लग सके। वर्क, और जो भी हमें काम मिला गया है, जो भी हमारा कार्य है, हम उसको पूरी निष्ठा के साथ करें, ठीक है। ये चीज़ें थी हमारे एथिक्स कि क्या एथिक्स होते हैं, क्या क्या होती हैं चीज़ें जो एथिक्स में आती हैं। अब क्या है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है स्पेसिफिक एथिक्स, कि कौन कौन सी एथिक्स होती हैं जो स्पेसिफिक होती है कि भाई ये चीज़ें तो होनी ही चाहिए। तो सबसे पहले क्या है? पंक्चुअलिटी, समय का पाबंद। इंसान को क्या होना चाहिए? समय का पाबंद।
समय का सही उपयोग करना चाहिए, क्योंकि जो व्यक्ति समय की केयर कर लेता है ना, समय को समझ लेता है कि समय कितना ज़रूरी है, वो बहुत तरक्की करता है। नेक्स्ट क्या है कि हमें गोपनीयता बनानी है। कोई भी चीज़ अगर किसी ने हमें बताई है अपना समझ के कि भाई किसी को ये वाली बात मत बताना, बहुत पर्सनल बात है मेरी, तो वो चीज़ें, वो गुण होना चाहिए हमारे अंदर कि हमें अगर किसी ने कोई बात बताई है तो हमें उस बात को छुपा के रखना है, मतलब किसी दूसरे के सामने नहीं बोल देना। आपने सुना होगा कितने लोग बोलते हैं यार इसको मत बता सारी कोई भी बात, इसके तो पेट में कोई बात नहीं पचती। तो क्या है ये चीज़ कि उसके अंदर एथिक्स नहीं है, उसमें ये वाला जो गोपनीयता का एथिक्स है वो उसमें गायब है, मतलब वो एथिकल पर्सन नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा रिलेशन, कि हमारा जो बिहेवियर है, हमारा जो रिलेशन है वो दूसरे के साथ कितना फ्रेंडली है, हम कितना फ्रेंडली लोगों से बात करते हैं, कितने लोग जो है हमसे अपनी बातें शेयर करना चाहते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको एक ऐसा पर्सन बनना है जो लोगों को लगे कि हाँ यार इसको मैं बताती हूँ, शायद ये मेरी प्रॉब्लम सॉल्व कर सके। तो ये जो गुण है ये व्यक्ति में होना चाहिए। नेक्स्ट है हमारा विलिंगनेस टू वर्क या फिर लर्न, कि हमें किसी भी चीज़ के लिए निष्ठावान होना चाहिए। भाई किसी ने हमें कह दिया ये काम कर दो तो हाँ हाँ लाओ मैं कर देती हूँ, तो विलिंगनेस होनी चाहिए हर चीज़ को कि हाँ लाओ मैं ये चीज़ कर देती हूँ, लाओ मैं आपकी हेल्प कर देती हूँ, लाओ मैं ये जो भी काम आपका रह गया वो पेंडिंग मैं आपको कंप्लीट कर सकती हूँ, कर देती हूँ। तो क्या होता है दूसरे बंदे के सामने उस बंदे के लिए एक पॉजिटिव इमेज बनती है, वो उसको लाइक करने लगता है, उसे पसंद करता है कि भाई उसके अंदर विलिंगनेस है, एथिकल पर्सन है वो, ठीक है। तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि एथिक्स क्या होते हैं और एक्सप्लेन करिए कि स्पेसिफिक एथिक्स कौन कौन सी होती है, ठीक है। जो ये वाले एथिक्स है ना जो हमने स्टार्टिंग में पढ़ी है, आप इन एथिक्स को भी स्पेसिफिक एथिक्स में लिख सकते हैं, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा इतना, बस आपको जो ये वाले मेन है ना इनको बुलेट पॉइंट्स में लिखना हाईलाइट करके, ताकि टीचर्स को देखते पता चले कि हाँ भाई स्टूडेंट ने पढ़ा है, इसको पता है कि कौन कौन से एथिक्स होते हैं। नेक्स्ट है हमारा वाई एथिक्स आर नीडेड. जो एथिक्स होते हैं उनकी आवश्यकता क्यों है, क्यों हम अपने बिहेवियर में एथिक्स को लाएं, क्या ज़रूरत है। तो क्या ज़रूरत है, देखिए जब हम सभी जानते हैं कि हम कभी ना कभी हमें काम करना है, कभी ना कभी हमें कोई वर्क करना है, कोई जॉब करनी है, तो अगर हम वहाँ जाएंगे, वहाँ हमारा गंदा बिहेवियर होगा, हम किसी से अच्छे से बात नहीं करेंगे, बस अपने काम में लगे रहेंगे, रूड रहेंगे सबसे, तो क्या होगा, हम हमसे कोई बात करना पसंद नहीं करेगा और थोड़े टाइम पे क्या होगा, हम खुद अलोन फील करेंगे। तो क्या है कि हमें क्यों ज़रूरत है, एथिक्स की ज़रूरत क्यों है, क्योंकि इसके तीन मेजर कॉन्सेप्ट है, तीन मेजर बातें हैं। क्या है, पहला है वर्क, ठीक है, इसके तीन चीजें हैं। वर्क, अब वर्क क्या है, जो काम हमें करना है। सेकंड होता है वर्कर, जिसको करना है। थर्ड होता है वर्क प्लेस, जहां पे करना है, ठीक है। तो काम, जो काम किया जाएगा, कार्य, और वर्कर जो कार्य करता है, जो कार्य करेगा, कार्य करने वाला, और जहां पर कार्य होगा, वर्क प्लेस, कार्य स्थान, जहां पर कार्य किया जाएगा, इन सभी चीज़ों के लिए, इन चीज़ों के लिए क्या है, हमें एक एथिकल बनना ज़रूरी है, हमें एथिक्स की नीड है, ताकि जब भी हम ये सभी चीज़ों में आए, हम अपने वर्क प्लेस पे जाएं, कोई काम करें, किसी से बात करें, तो हम जो है एक अच्छी पर्सनैलिटी दिख सकें, लोग हमें पसंद करें, ठीक है। तो नीड है इसलिए हमें एथिक्स की। नेक्स्ट है हमारा what type of ethics problem in facing in family life, is faced in family life, कि हम अपनी फैमिली में कौन कौन से एथिकल प्रॉब्लम है जिनको फेस करते हैं। अब देखिए जितने भी हमारे एथिक्स हैं जो मैंने आपको बताया कि ये एथिक्स होते हैं, ये होते हैं, उन सभी चीज़ों को बस पॉजिटिव उसका, उसका उल्टा कर देना है कि ऑनेस्टी है तो ऑनेस्टी नहीं होती, इस वजह से घरों में लड़ाइयाँ होती हैं, कोई अच्छे से काम नहीं करता इसलिए लड़ाइयाँ होती है, पंचुअलिटी नहीं है घर में इसलिए सारे काम देर से होते हैं, ठीक है, रूड, रूडनेस है, अभद्र व्यवहार है लोगों का, इसलिए फैमिली में प्रॉब्लम होती है। तो सब बहुत ईजी है, बस आपको लिख देना है कि कौन कौन से इश्यूज होते हैं फैमिली में जिनकी वजह, कौन कौन से ऐसे इश्यूज होते हैं जो एथिकल होते हैं, ठीक है। सबसे पहला क्या हो गया हमारा, लैक पंचुअलिटी, समय पे कोई काम नहीं करना, ठीक है। तो फैमिली में भी इशू क्रिएट कर देता है कि सुबह मम्मी लेट उठी तो जो ऑफिस जाने वाला बंदा था वो लेट गया, वो भी चिल्लाते हुए जा रहा है कि आपने लेट कर दिया यार, खाना नहीं बनाया ये वो, तो क्या हुआ, इश्यूज हो गए, लड़ाइयाँ शुरू हो गई। सुबह पेरेंट्स लेट उठे, बच्चा लेट हुआ, बच्चा स्कूल जाने में लेट हो गया, जब वहाँ स्कूल पहुंचा तो स्कूल में टीचर ने उसे डांटा। तो ये जो चेन है ना, ये हमारा जो बिहेवियर है वो दूसरे लोगों को ज़्यादा इफेक्ट करता है, हमें तो करता ही है, बाकी साथ में दूसरे लोगों को भी इफेक्ट करता है। तो हमें खुद को ठीक करना है ताकि हम बाकी सबका जो एनवायरनमेंट है उसको ख़राब ना करें, ठीक है। सेकंड है रूडनेस, मतलब हमारा अभद्र व्यवहार, हमारा गलत व्यवहार, हम लोगों से चिढ़कर बात करते हैं, कभी हमें हंसते हुए नहीं देखा किसी ने, कभी कभी कहते हैं ना कि यार ये हंसते भी है कि नहीं, ये हंसता है भी कि नहीं, हमें कभी इसे हंसते हुए नहीं देखा। तो क्या ये रूड व्यवहार, व्यवहार जो हमें नहीं लाना अपने बिहेवियर में। सेकंड है हमारा कि हमारे पास प्रॉपर नॉलेज नहीं है किसी चीज़ के लिए। अगर हम फैमिली में रह रहे हैं, हमें किसी चीज़ के बारे में पूरे ज्ञान नहीं है और हम उस चीज़ को कर रहे हैं तो वो गलत है। जैसे मान लीजिए कि कोई पर्सन है, उसके पास कंप्यूटर है लेकिन उसे नॉलेज नहीं है कि कंप्यूटर कैसे यूज़ करना है, तो उसने क्या किया, कंप्यूटर उठाया, उस पर काम करना शुरू कर दिया, या तो वो कंप्यूटर ख़राब हो जाएगा या फिर उसे दोबारा यूज़ करने लायक ही नहीं रहेगा। तो क्या है, हमें किसी भी चीज़ को करना है तो उसके लिए हमें प्रॉपर नॉलेज चाहिए, ठीक है, ताकि हम उस चीज़ को अच्छे तरीके से कर सकें। नेक्स्ट है हमारा वेस्ट रिसोर्सेज। अब परिवार में हम देखते हैं कि हम जो चीज़ें हमारे पास जितने भी हैं हम उसे बहुत वेस्ट करते हैं। घर में पेरेंट्स, मदर है, उन्होंने खाना बनाया तो एक साथ ज़्यादा खाना बना दिया तो क्या हुआ, वो वेस्ट हो जाएगा बाद में। अगर हमें भूख लगी, हमने खा-, प्लेट में खाना निकाला, हमने ज़्यादा खाना निकाल लिया भर भर के कि भाई ख़त्म ना हो जाए, सारा मैं ही डाल लूँ अपने प्लेट में, तो क्या है बाद में क्या होता है, वो बंदा खा नहीं पाता और वो वेस्ट हो जाता है। तो हम इस तरह से छोटी छोटी चीज़ों में जो भी अपने रिसोर्स हैं उन्हें वेस्ट कर रहे हैं। ऑफिस में देखते हैं कि सब लोग चले गए हैं, पंखा लाइट बंद, लाइट बंद करना भूल गए हैं, तो क्या रिसोर्स वेस्ट कर दिए। हमें कभी सामान लेने जाना है बाहर तो एक एक सामान लेने जाना है, कभी कुछ लेने जाए फिर कभी कुछ लेने जाए, तो अगर पैदल जा रहे हैं तो हमारी एनर्जी वेस्ट हो रही है। अगर किसी साधन से जा रहे हैं, कार से, बाइक से, तो क्या हो रहा है, तो हमारे वो हमारा जो भी ऊर्जा है वो वेस्ट हो रही है, पेट्रोल वेस्ट हो रहा है, एक तो पेट्रोल इतना महंगा है, ठीक है ना। तो हमें जो भी चीज़ है वो अच्छे तरीके से यूज़ करनी है। उसके बाद है डिसग्रेटेड रूल्स, कि हम जितने भी रूल्स और रेगुलेशन है, कानून है, जितने भी कानून बनाए गए हैं उन चीज़ों का पालन नहीं करते, हमेशा अपनी मर्जी चलाते हैं और उल्टे काम करते हैं, कानून का पालन नहीं करते। जैसे मान लीजिए कि वो देखा होगा आपने, एक्सीलेटर होता है उसमें मेट्रो में, जब वो जिस पे हम खड़े होते हैं और ऊपर पहुंच जाते हैं एक्सीलेटर, तो उसमें सारे जितने बंदे हैं वो ऐसे चढ़ रहे हैं, मतलब वो चढ़ने वाले हैं, चढ़ रहे हैं सारे, लेकिन एक बंदा है जो क्या कर रहा है, उतर रहा है वहां से, सारे चढ़ रहे हैं बाकी, है ना, तो सारे लोग चढ़ रहे हैं, बस ये एक अनोखा बंदा है जो नीचे की तरफ उतर रहा है। तो क्या है ये, बाकी तो रूल फॉलो कर रहे हैं, एक रूल नहीं फॉलो कर रहा, तो क्या है उसके अंदर एथिक्स नहीं है, एथिकल पर्सन नहीं है वो। तो हमें जितनी भी चीज़ें हैं, जो भी चीज़ें करनी है वो रूल्स के अकॉर्डिंग करनी है, रूल्स ब्रेक नहीं होने चाहिए बस। नेक्स्ट है हमारा डिसलॉयल। हम ना अपने घर में अपने परिवार को लेकर लॉयल्टी नहीं है हमारे अंदर। कोई भी बात घर में हुई जाके दोस्तों से बता दी, किसी और को बता दिया, घर में पेरेंट्स का कुछ सीन हुआ तो घर में बता दिया यार मेरे पेरेंट्स तो लड़ते रहते हैं, आज फिर लड़ लिया, आज फिर ये हो गया। ये लॉयल्टी नहीं है आपके अंदर अपने परिवार को लेकर, अपनी फैमिली को लेकर, सारी बातें दूसरों को बता देनी है, बाकी सारे मजाक उड़ाते रहेंगे उन चीज़ों पर। तो हमें लॉयल होना है अपने घर के लिए, ठीक है, कि हमें कोई भी बात जो भी है वो हमारी पर्सनल है, हम क्यों बताएं किसी को, है ना। तो जो भी चीज़ें अपनी पर्सनल रखनी है, ठीक। उसके बाद है बाद है डिसरिस्पेक्ट ऑफ वर्क। जो हमारा काम है हम उसको रिस्पेक्ट ही नहीं करते, उसको हम टाइम पे नहीं करते। हम हमेशा कहते हैं यार मैं तो ये काम कर रही हूँ छोटा सा, यार मेरा तो इतना बेकार काम है। तो यार ये बहुत गलत बात है कि आपको जो भी आपका काम है आप उसको पूरी ईमानदारी और श्रद्धा से करें ताकि लोग भी आपकी तारीफ़ करें, ठीक है। जैसे कि कोई कह देता है यार मैं तो सिर्फ क्लर्क हूँ, यार मैं तो सिर्फ हाउस वाइफ हूँ। आप बहुत जिम्मेदार हैं कि जो आप ये काम कर रहे हैं, क्योंकि जो भी हम काम करते हैं उसमें बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी हम होती है हमारी हर काम को करने के लिए। तो हमें सबसे पहले अपना जो भी काम कर रहे हैं उसकी रिस्पेक्ट करनी है। तो क्या क्या चीज़ें, ये सारी चीज़ें हैं जो हम फेस करते हैं का पारिवारिक जीवन में, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा explain the code of ethics, कि एथिक्स के कोड क्या होते हैं, कौन कौन से एथिक्स होते हैं जो हमें अपनाने चाहिए जिससे कि हमारी जो पर्सनैलिटी है वो निखरेगी, ठीक है। तो सबसे पहला क्या है, ऑनेस्टी। हमें क्या होना है, वफादार होना है, ठीक है। अब वफादार सुनते कुत्ते का कुत्ते का दिमाग में आता है कि कुत्ता वफादार होता है, वो नहीं है, लेकिन हमको क्या है, वफादार बनना है कि कोई भी काम हमें दिया है हमें वो पूरी ईमानदारी और श्रद्धा से करना है, ठीक है। कोई भी व्यक्ति हमें कोई काम दे रहा है तो उसे अगर हम उस काम को ले रहे हैं, अगर हम जिम्मेदारी ले रहे हैं कि ठीक है मैं ये काम कर दूंगी, तो हमें उस काम को अपना समझकर पूरी जिम्मेदारी के साथ करना है। या तो आप पहले मना ही कर दो ठीक है, कि नहीं मैं ये काम नहीं कर सकती। लेकिन अगर आपने काम लिया है, काम करने की ठानी है, तो उसको अच्छी तरीके से कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा पंचुअलिटी, ठीक है। जो पंचुअलिटी है उसका मतलब क्या है कि हमें कोई भी जो काम है हमारा उसको टाइम पे करना है, ठीक है। कि हमने कोई भी जिम्मेदारी हमें दी गई है, फिर कोई काम है, हमें सारे काम जो है अपने टाइम टू टाइम सारे निपटाने हैं, मतलब समय समय के ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा डू नॉट इंडल्ज डिस्क्रिमिनेशन, हमें भेदभाव में लीन नहीं होना, ठीक है। हमें किसी के साथ भेदभाव वाला व्यवहार नहीं करना। तो ये जो चीज़ है वो हमारे एथिकल में आती है कि हमें सबसे मिलकर रहना है। एक तो हमने देखा है काले गोरे में हम भेदभाव करना शुरू कर देते हैं, गर्ल और बॉय में भेदभाव करते हैं, तो ये जो चीज़ है ये नहीं करनी है हमारे को। तो क्या है ये चीज़ें हमारे कोड ऑफ एथिक्स है कि हमें किसी को, किसी को ऐसा फील नहीं कराना कि वो अलग है, है ना, सबको एक साथ लेके चलना है, मिलकर रहना। तो क्या है, हमें डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना, भेदभाव नहीं करना। सेकंड है हमारा रिसोर्स मैनेजमेंट। जैसे कि मैंने आपको बताया परिवार में बहुत से इश्यूज होते हैं फैमिली में रिसोर्स को लेके, कि खाना ज़्यादा बना दिया या फिर चीज़ों का गलत यूज़ कर लिया, ज़्यादा यूज़ कर लिया, चीज़ें छोड़ दी खुली, पंखा लाइट। तो क्या है, हमें रिसोर्स मैनेजमेंट करना है कि जो भी चीज़ें हैं हमें उसको प्रॉपर यूज़ करना है ताकि हमारी जो फ्यूचर जनरेशन है वो भी उसका यूज़ कर सके, ठीक है। तो हमें ये चीज़ें ध्यान रखनी है। तो हम रिसोर्स मैनेजमेंट कैसे करेंगे, जितनी भी आप ये लिख, लिख लीजिएगा रिसोर्स मैनेजमेंट, फिर कौन कौन से रिसोर्सेज होते हैं और उनको कैसे यूज़ करा जाए, ठीक है। तो ये क्या है, हमारे कोड ऑफ एथिक्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट और आज के लिए लास्ट क्वेश्चन है सेकंड चैप्टर का, ठीक है। क्या है, how can ethic ethics standard be raised, कि जो भी एथिक्स होते हैं हमारे, जितने भी एथिक्स हैं, हम उसको कैसे बढ़ाएं, उसको ऊंचा दर्जा कैसे दें, लोगों को कैसे बताएं कि ये हमारे एथिक्स हैं, इसको आपको पालन करना चाहिए ताकि जो आप है एक अच्छे और जिम्मेदार नागरिक बन सके, ठीक है। तो सबसे पहले क्या है, पब्लिसिटी, यानी कि हमें जो भी चीज़ें हैं, जितने भी एथिक्स हैं, उनके बारे में लोगों को बताना है। क्या करना है, जागरूकता करनी है, जागरूकता, ठीक है, पब्लिसिटी करनी है, उस चीज जो भी चीज़ है उसके बारे में बताना है लोगों को, ताकि लोग जो है उसके बारे में जान सके और अवेयर हो सके, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा preparation for a code of ethics, कि हमें कोड ऑफ एथिक्स बनानी चाहिए। जैसे कि आपने देखा नेक्स्ट पीछे वाले में कौन कौन से कोड है हमारे, ऑनेस्टी, पंचुअलिटी, डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना और रिसोर्स को मैनेज करना है। तो ये जितने भी कोड हैं, हमें कोड ऑफ एथिक्स बनाने चाहिए अपने खुद के, कि मैं ये चीज़ नहीं करूँगी, वो नहीं करूँगी। अच्छा, जैसे कि आपने देखा होगा कि हम लोग क्या करते हैं, जब हम हमारा बर्थ डेट होता है, ठीक है, जिस दिन हम बॉर्न होते हैं, बॉर्न डेट हमारा, या फिर जब न्यू ईयर स्टार्ट होता है, तो हम ऐसे कोड्स बनाते हैं ना कि यार अब इस साल मैं ये चीज़ नहीं करूँगा, इस साल मैं ये नहीं करूँगी। लड़के भी बहुत सारी चीज़ें बनाते हैं कि इस साल मैं गाली नहीं दूंगा, गाली देना बंद कर दूंगा। लड़कियाँ भी चीज़ें बनाती हैं, मतलब सब लोग ऐसे बनाते हैं। तो क्या है, हमको नए नए कोड्स बनाने हैं अपनी लाइफ के लिए, अपने एथिक्स चुनने हैं ताकि हम ये चीज़ नहीं करेंगे, ये चीज़ हम अडॉप्ट करेंगे अपने बिहेवियर में। तो क्या है, हमें जितने भी कोड हैं वो बनाने हैं, कोड ऑफ एथिक्स, चीज़ें चुननी है अपने लिए ताकि हमारा जो बिहेवियर है वो अच्छा हो सके। नेक्स्ट क्या है, teaching of ethics and value in school and colleges, कि हमें जो भी एथिक्स और वैल्यूज़ होती हैं वो हमें स्टार्टिंग से देना स्टार्ट कर दो। मतलब स्कूल वाले जब हमारी एज होती है, जब हम छोटे होते हैं प्राइमरी लेवल पर, तभी हमें सिखा दी सारी चीज़ें कि बेटा झूठ नहीं बोलना, अगर आपने ये चीज़ करी है तो गलत कर रही है, आपको ऐसे नहीं करना चाहिए था, आपको फ्रेंडली बिहेवियर करना चाहिए था दूसरे बंदे के साथ। तो अगर हम ये चीज़ें स्कूल में ही सब कुछ टीच कर देंगे उनको स्कूल कॉलेजेस में, तो एक जो पर्सन है जब वो स्कूल कॉलेज से बाहर आएगा तो एक जिम्मेदार पर्सन बन पाएगा, ठीक है ना। तो ये सभी चीज़ें जो है हमें क्या है अपनानी है ताकि एक एथिकल पर्सन बन सके और हमारे जो एथिक्स है उसका स्टैंडर्ड बनाया जा, बढ़ाया जा सके, जो उसका स्तर है उसको ऊंचा किया जा सके, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चंस थे, आई होप आपको समझ आ, आ गए होंगे। अगर आपने ये जितने भी मैंने आपको क्वेश्चन करवाए हैं, नाइन क्वेश्चन है आज मैंने करवाए हैं आपको फर्स्ट और सेकंड चैप्टर के, अगर आपने उनको क्लियर कर लिया बिल्कुल अच्छे तरीके से, उनके जो पॉइंट्स हैं, बस क्या करना है, बस आपको पॉइंट्स ध्यान रखना है, क्योंकि आप इतने बड़े हो कि आप एक्सप्लेन खुद कर दोगे। ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट्स क्या करते हैं, एक्सप्लेन खुद कर देते हैं। हमने कई बार देखा ना, आपने सुना होगा कि बस मुझे एक वर्ड बता दे, उसके बाद तो मैं पेज लिख दूंगा उसके लिए। तो क्या है, अगर हमने ये पॉइंट्स, मेजर पॉइंट्स जो है, अगर हमने वो याद रख लिए, वो हमारे माइंड में रहेंगे हमेशा, तो हम उसके बारे में एक्सप्लेन करते खुद लिख सकते हैं, है ना। हमें सारी चीज़ें पता है, हमने बहुत एग्जाम्पल्स देखे अपने लाइफ में, और मैंने भी आपको कई एग्जाम्पल्स बताए हैं। तो आपको बस उन चीज़ों को ध्यान रखना है, मेन पॉइंट्स ध्यान रखने हैं, उसके बाद उन सभी को एक्सप्लेन करना आपके लिए बहुत ईजी होगा, ठीक है। और आप सभी फिर प्रो प्लेयर बन जाएंगे, ठीक है। तो, तो आज के लिए, आज की क्लास में इतना ही था। और हाँ जी, आपके जितने भी क्लासेस होती है, जितने भी नोट्स होते हैं, उन सभी, वो सभी चीज़ें आपको हम टाइम टू टाइम प्रोवाइड्स भी कर रहे, प्रोवाइड कर रहे हैं। जो भी चीज़ें हैं उसकी ऑनलाइन क्लासेस होती हैं, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जो भी आपको इश्यूज हो वो भी आप कमेंट में बताइएगा, बाकी सारी चीज़ें आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। Okay, thank you.